अगर आप भी वही आलू और परवल की सब्जी खाखा के बोर हो गए ना तो परवल और टमाटर प्यास को इस तरीके से फ्राइ करके एक बार ये सब्जी जरूर बनाईएगा ऐसे सब्जी ना आपने कभी बनाई होगी और ना ही खाई होगी तो हर नई चीज को एक बार ट्र तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बारा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बगल में जो घंटी है उसे दबाकर और पर क्लिक कर लें तो चलिए जादा देरना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस में जिदा और सी सब्जी को बनाने के लिए हमने यह पर लिया है एक पाव परवल इसे हमने अच्छे से साफ कर लिया है उसके बाद हम क्या करेंगे यह उपर की साइट को कट कर देंगे और इधर नीचे की साइट को भी हम कट कर देंगे तो यह परवल दो दिन पहले आया था इसलिए थोड़ा सा ऐसा है पराफ प्रेश इस तारीके से खुरच चील नहीं है डशे हैं तो चलिए फटा फटे हमAyousan लिए काम कर लेते हैं अगर आप परफल कहने काने हैं अगर पर्वल के शौकीन आपको परफल की सबजी अच्छी लगती है ना तो यह यहे वाली रेसिपी बहुत बहुत ज्यादे पसंड़ आएग अग्दम दिवाने हो जाएंगे सब्सक्राइब गच्चान के बाद में बीच से इसको फाड लेना है कुछ इस तरीके से देखिए अग्दम अलग नहीं करना है बस ऐसे इसको फाड लेना है ताकि जब फैर तो अच्छी से अंदर तक एक्दम प्रॉपर फ्राइ उजाए तो सारे परवल को हमने इस तरीके से कट लगा दिया है यह देखिए तो इस तरीके से जब हम कट करके फ्राय करेंगे न तो फिर अंदर तक अच्छी से फ्राय हो जाएंगे तो कच्छापन नहीं रहेगा तो परवल का शिलका थोड़ा सा हाड होता है तो इसलिए हम सबसे पहले क यह तक पकाते हैं तो यह पका हुआ तेल था अब हम क्या करेंगे एक मीडियम साइज के टमाटर को इस तरीके से ऐसे छेत कर लेंगे ताकि जब हम इसको फ्राय करें तो यह अंदर तक यह भी खुबच्चे से फ्राय हो जाए हम डाल देंगे इसको भी तेल में तो परवल अच्छ से फ्राय हो रहा है हमने तमाटर को भी डाल दिया एक मीडियम साइज की प्यास को भी हम चील कर उसी तरीके से चेत करके हम इसको भी डाल देंगे अगर आपको आलू डालना है तो फिर आप क्या करिएगा कि आलू को भी चील कर आप ढालदी जय गा अश्यों अ तब तक राइक तामाटर का छिलका रही वह सीकूड नहीं जाता इसको इसको निकाल लेंगे और प्यास टमाटर को लास्ट में निकालेंगे क्योंकि हम न इसको लास्ट में डाला था तो यह बहुत अच्छी से सॉफ्ट हो गया है इसका जो टीस्ताइचा अगर आप इस तरी म冷 đãi很 vâng, आधी छोटी छोटी माश, अल्दी पाउडर, जोटी माश हालती ममी निए ओड़ य। हको य। अधी छोटी मम जोटी में य। य। जोदिए हुप पाउडर, इदर अधी छहएं जोटी चूंह, जोटी मही करें। नि एक को फ़ स्चेल लोग थंदा होने के बाद हमुआ किया करेंगे मोटे मोट तुकड़ों में ज्यादा बड़ा छुटा च्छुटा नहीं करेंगे बस ऐसे कर लेंगे क्योंकि हमें इसे ग्राइन करना है तो छिलका भी इसका सॉफ्ट हो गया है आसानी से निकल जाता है तो इसको भी हम हटा देते हैं और इसको हम छोटे-छोटे टुकडों में करकर थूड़ा सा बिल्कुल पाने डालकर हम ग्राइन कर लेंगे एकदम स्मू आदी छोटी चमश मेथी दाना उसी में थोड़ा सा जो है दालचुनी का टुकडा था उसको भी डाल दिया है आदी छोटी चमश जीरा डाल देंगे उसके बाद एक टीस्पून डालेंगे लैसुन अद्रख का पेस्ट अच्छे से बूल लेंगे एकदम धीमी आस्ते उसक तो मसाला जब ऐसे तेल छोड़ने लगे ना तब हम डालेंगे टमार्टर और प्यास वाली प्यूरी तो इस टाइम पहमें डालना है और अच्छे से तब तक भूल लेना है जब तक पिर से तेल ऐसे रिलीस नहीं हो जाता अगर आपको कसूरी मेथी का फ्लेवर पसल दे त जान अथे वाले सदेख पर अपे का इसका यूँ मिधी को क्रेश करें अब हम इसमें डालेंगे नमक मैंने लास्ट में डाला है क्योंकि दही डाले तो दहीम डालकर फिर नमक डाले तो फिर आफिम आम जो है बात में लिग लाब यह्係 गाहार अपर पिछली वीडियो अग इतना जबर जस्त टेस्टी कबाब बन के तियार होता है। उसी के लिए मैंने आलू बॉयल की थी। मैंने दो आलू को बॉयल किया था पर मैंने एक कही उसके है, एक मैं इसमें डाल देती हूँ। तो मसाला जो है वो काफी अच्छे से भून चुका है, अब मैं इसमें डालेंगे पानी, तो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, पर मैं तो यही कहूंगे कि आप लोग मतलब पानी बहुत जादा मट डालिएगा, क्योंकि बहुत जादा इसमें अ इसको डाल देती मतलब फर्वल को और ट inertल का का तब ही हम डाल के, कोई ज़रूरी जालना जाते हैं तो डाल सकते हैं अच्छे से धीमियास से तीन सुचार मिनट के लिए हम इसको पका लेंगे उसके बाद सब्जी तयार होगी ना बहुत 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 जादा डेस्टी बनके तयार होगी और परवल अगर आपको लग रहा है कि सॉफ्ट नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर दें और बहुत सारी रेसिपी इसकी वीडियो मेरे चैनल पर अल्रेडी अविलिबल है तो आप लोग जरूर देखेगा अभी मैंने रेसिंटली केले को फ्राइब करके एक रेसिपी बनाई है मौफली की सबजी और दही के कबा बहुत जादा डेसिटी बन की त्यार होते हैं तो आप लोग उसे भी जरूर देखेगा उपर आई बटन पर उसका लिंक है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई